इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार के सातवें चरण के शिक्षक भर्ती को लेकर कि क्या जो आपका प्राइमरी का पेपर है वो आपका एक ही दिन में यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा, फिर जो है आपकी एक से अधिक दिन एग्जाम जो है वो आपका चलेगा। एडमिट कार्ड को लेकर कि कब जो है वो आपका एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा और बाकी जो आपके मार्केट में एक मिथ चल रहा है कि आपका Exam Date आगे बढ़ेगा तो उसके बारे में भी हम यहाँ पर बात करेंगे। और सबसे ज़्यादा जो आपका कन्फ्यूजन है अदर स्टेट को लेकर यहाँ पर कन्फ्यूजन है कि क्या उनको अभी से यहाँ पर टिकट करा लेना चाहिए या फिर जो है अभी उनको इंतजार करना चाहिए। तो इन सभी के बारे में इस वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं। बाकी यदि आप इस प्लेटफॉर्म पर नए होंगे तो Right to Education Sonbhadra इस चैनल को आप सब्सक्राइब जो है कर लीजिएगा। देखिए, एक कुछ दिन पहले का आपका न्यूज़पेपर है जो कि शायद आप लोगों ने यहाँ पर ध्यान न दिया हो। यहाँ पर देखेंगे तो जो आपके Exam Date बताए गए थे चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस अगस्त दो हज़ार तेईस, तो जस्ट उसके नीचे यहाँ पर देखेंगे जो कि ऑफिशियल लेटर भी आपका जारी किया गया था। मतलब बिहार का जो शिक्षा विभाग है वो सभी विश्वविद्यालयों को जो है पत्र जारी कर उक्त तिथि, उक्त तिथि का मतलब चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस अगस्त दो हज़ार तेईस को कक्षा व परीक्षा संचालन नहीं कराने का यहाँ पर निर्देश दिया। मतलब यहाँ पर क्या है कि एक तरीके से आप देखेंगे तो पूरी यहाँ पर जोर शोर से तैयारी चल रही है। आपका Exam Date चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस अगस्त दो हज़ार तेईस रखा गया है उसी डेट को। और यहाँ पर जितने भी एग्जामिनेशन सेंटर बनेंगे, चाहे आपके यूनिवर्सिटी हो या फिर जो आपके इंटर कॉलेज हो या फिर आपके कोई भी मतलब उस तरीके का कॉलेज है जहाँ पर आपके एग्जामिनेशन सेंटर रुकेगा, तो वहाँ पर जो उन लोग का इंटरनल एग्जाम होता है, फिर प्रैक्टिकल होता है, टेस्ट होता है या फिर ओपी स्कूल होता है, तो ये सभी चीज़ें जो है वो आपकी बंद रहेगी। ऐसा जो है बिहार का शिक्षा विभाग सभी विश्वविद्यालयों को, मतलब सभी स्कूल में जहाँ पर सेंटर बनेगा उनको जो है यहाँ पर लेटर जो है वो जारी किए थे। अब यहाँ पर देखिए जो आपकी Exam Date चेंज आगे बढ़ने को लेकर बोला जा रहा है वो बेसिकली दो रीजन है। एक तो आपका मध्य प्रदेश का शायद कोई डीएलएड का एग्जाम है और दूसरा पहला यहाँ पर, और दूसरा यहाँ पर शायद हरियाणा वगैरह का भी कोई डीएलएड वगैरह का एग्जाम है। तो देखिए इससे जो है आपके फर्क नहीं पड़ेंगे बस, मतलब जैसे कोई आकर बोल देता है कि मध्य प्रदेश का डीएलएड का एग्जाम है और सभी राज्य को एलिजिबल किया गया है तो आपका बीपीएससी टीचर का Exam Date जो है आपका आगे, आगे चला जाएगा, तो आप शायद वहाँ के होंगे तो आपको थोड़ा सा खुशी होगा, लेकिन ये आपका होने वाला नहीं है क्योंकि आपका जो डीएलएड का एग्जाम हो चाहे हरियाणा का हो या फिर मध्य प्रदेश का हो, आपका स्टेट गवर्नमेंट का मामला है। और ये जो आपकी बिहार टीचर की वैकेंसी है वो आपकी स्टेट की वैकेंसी है। नॉर्मल सी बात है, आप टीचर बनने जा रहे हैं तो इतना तो आप सोच ही सकते हैं। और यहाँ पर आप अपने स्टेट को प्रेशर दे सकते हैं। हो सकता है कि आप अपने स्टेट को बताएं कि इस तरीके का एग्जाम है, आप लोग एग्जाम आगे ही कंडक्ट करा लीजिए, मतलब जो आपके अगस्त अभी स्टार्ट हो रहे हैं तो अभी स्टार्टिंग में ही आप करा लीजिए ताकि लास्ट तक हम बिहार टीचर का एग्जाम दे दें। तो हो सकता है कि आप यदि इस तरीके से करें तो आपका जो स्टेट गवर्नमेंट है वो आपका सुन ले। लेकिन आप ये सोच रहे हैं कि बीपीएससी टीचर अपना एग्जाम जो है वो अपना स्थगित कर देगा और आगे बढ़ा लेगा, तो ऐसा कभी होने वाला नहीं है, क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों को मतलब इस रीजन को देखकर वो बता रहे हैं कि आपका Exam Date आगे बढ़ेगा, जो कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको बस थोड़ा सा ही है कि थोड़ा सा आपको तसल्ली मिलेगा, खुशी मिलेगी, लेकिन आगे जो है वो आपके होने वाले नहीं है। देखिए Exam Date आगे बढ़ने का दो रीजन है, मतलब बिहार में बेसिकली आप Exam Date आगे बढ़ने का दो रीजन ये है। एक तो मान लीजिए बीपीएससी अपना पूरा अच्छे तरीके से प्रिपरेशन नहीं कर पाई है, तब हो सकता है कि आपका Exam Date आगे जो है वो आपका बढ़ जाए। और दूसरा यहाँ पर रीजन ये होता है कि बिहार में जो आपका पटना वाला, मतलब पटना के ऊपर वाले जो जिले होते हैं, मतलब लगभग अठारह उन्नीस जिले ऐसे हैं जहाँ पर जो है आपके बाढ़ प्रभावित क्षेत्र होते हैं। तो ये दो रीजन है जिसके कारण जो है आपके Exam Date आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन यहाँ पर दूसरा रीजन जो आपका बाढ़ वाला है, क्योंकि बाढ़ के चलते बहुत सारे एग्जाम जो है आपके जब बाढ़ होता है, बाढ़ का सीजन होता है तो एग्जाम जो है आपके आगे बढ़ा दिए जाते हैं। लेकिन आप बाढ़ छोड़िए, बिहार में आपकी बारिश ही नहीं हो रही, तो इसलिए पूरा फुल चांस है कि चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस अगस्त दो हज़ार तेईस को ही आपका Exam Date यहाँ पर कंडक्ट करा लिया जाएगा। तो इसलिए उस मिथ में जो है आप न पड़े। आगे आते हैं Exam Date को लेकर, फिर उसके बाद हम बात करेंगे आपका पेपर कितने दिन में कंडक्ट कराया जाएगा। तो देखिए यहाँ पर क्या है कि बेसिकली जो आपका Exam Date नहीं, एडमिट कार्ड को लेकर हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर एडमिट कार्ड को लेकर जैसे जो आपका कंफ्यूजन है कि दो दिन में जो है वो आपका जारी किया जाएगा, तो थोड़ा सा अच्छे से आप डिटेल में पढ़िए कि ये दो दिन आपका क्या बोला जा रहा है। जो आपका एडमिट कार्ड है वो आपका दस दिन पहले जो है वो डाउनलोड कर सकेगा, मतलब आपका एडमिट कार्ड जो है वो दस दिन से भी पहले जो है वो आपका जारी कर दिया जाएगा। ऐसा जो है सर्वर पर किसी भी प्रकार का दिक्कत ना हो, ऐसा इसलिए किया जा रहा है। और यहाँ पर दस दिन बोला जा रहा है ना, जहाँ तक मेरा अनुमान है कि यदि हर एक चीज़ तैयारी आपका कर लिया गया होगा तो आने वाले एक सप्ताह मतलब सात से आठ दिन के अंदर जो है वो आपका एडमिट कार्ड यहाँ पर जो है वो आपको देखने को मिलेगा। लेकिन ये जो आपका एडमिट कार्ड रहेगा इसमें प्रॉपर जो आपका एग्जामिनेशन सेंटर होता है, एड्रेस होता है, कौन से स्कूल में जो है वो आपका एग्जामिनेशन सेंटर बना है, वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। बस यहाँ पर क्या होगा कि आपके कौन से ज़िले में एग्जाम जो है वो आपका कंडक्ट कराया जाएगा और उसमें हो सकता है कि आपका कोई कोड वगैरह जो है वो आपका दिया रहे और वो कोड जो है जिसका डिटेल जो है वो आपको दो दिन पहले जो है पता चलेगा कि जो आपको यहाँ पर कोड दिया गया है उस कोड से संबंधित जो है वो आपका परीक्षा केंद्र का क्या नाम होगा, कौन से गाँव में या फिर कौन से शहर में जो है वो आपका एग्जामिनेशन सेंटर है, इस तरीके से आपके दो दिन पहले पता चलेंगे। लेकिन दस दिन से भी पहले जो है वो आपको पता चल जाएगा कि कौन से जिला में जो है वो आपका यहाँ पर बीपीएससी टीचर का एग्जाम जो है वो आपका रहेगा। तो इसलिए इसको लेकर बिल्कुल कन्फ्यूजन मत होइए। दस दिन से भी जो है वो आपके पास ज़्यादा समय है ताकि आपको पता चल जाएगा कि हमारा एग्जाम जो है कौन से जिले में जो है वो आपका कंडक्ट कराया जाएगा। अब यहाँ पर बात करने वाले हैं Exam Date को, मतलब पेपर को लेकर के एक ही दिन में आपका पेपर होगा या फिर दो दिन में, फिर उसके बाद हम टिकट बुकिंग को लेकर बात करेंगे। देखिए यहाँ पर जो आपका पेपर होगा प्राइमरी को लेकर हम यहाँ पर बात करें, क्योंकि जो आपका माध्यमिक का पेपर होगा, माध्यमिक का भी पेपर जो है वो आपका एक दिन में तो हो जाएगा, क्योंकि ये एक दिन में दो शिफ्ट होगा और एक शिफ्ट में आपके लैंग्वेज का पेपर और दूसरे शिफ्ट में आपका जीएस का पेपर। लेकिन यहाँ पर प्राइमरी का पेपर देखेंगे तो प्राइमरी में जो है वो आपके कक्षा एक से पाँच तक के लिए शायद शायद जो है वो आपके साढ़े सात लाख से भी अधिक लोगों, साढ़े सात से भी अधिक लाख अभ्यर्थी हैं जिन लोगों ने यहाँ पर फॉर्म जो है प्राइमरी टीचर के लिए भरा है। और यहाँ पर जो आपके बिहार में एक शिफ्ट में आपके पेपर की कैपेसिटी है, मतलब यहाँ पर बच्चों को बैठाकर एग्जाम लेने को लेकर, तो वो आपका टोटल छः लाख का है। अब यहाँ पर साढ़े सात लाख हो गए, भले से जो है आपके छः लाख से भी कम ही अभ्यर्थी यहाँ पर पेपर देंगे, लेकिन एग्जामिनेशन सेंटर और जो आपके सीटिंग वगैरह का व्यवस्था है तो साढ़े सात लाख का बनेगा जितने लोग मतलब फॉर्म अप्लाई किए होंगे, फाइनल फॉर्म सबमिट किए होंगे। तो ये जो आपका पेपर होगा छः लाख का कैपेसिटी है, तो ये आपका पेपर चार शिफ्ट में जो है वो आपका कंडक्ट कराया जाएगा। किसकी हम बात करें यहाँ पर आपकी प्राइमरी की बात करें कि प्राइमरी का पेपर जो है वो आपका चार शिफ्ट, चार शिफ्ट इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यहाँ पर जो आपके छः लाख की कैपेसिटी है तो उस कैपेसिटी में आपके लैंग्वेज वाले भी मतलब पेपर देंगे, तो यहाँ पर दो शिफ्ट आपका लैंग्वेज का पेपर हो जाएगा और दो शिफ्ट जो है वो आपका जीएस का पेपर हो जाएगा। तो इसलिए जो आपकी प्राइमरी के पेपर है एक दिन में पॉसिबल नहीं है कि एक ही दिन में आपका कंडक्ट करा लिया जाएगा, ये आपका पेपर दो दिन में होगा और दो दिन का मतलब चार शिफ्ट में जो है वो आपका पेपर होगा। अब देखिए अब आपका कैसे पड़ता है, और बीपीएससी की तरफ से अभी ये डिसाइड नहीं किया गया कि जैसे हम यहाँ पर जैसे दो शिफ्ट पेपर करा रहे हैं तो मॉर्निंग वाले में यहाँ पर क्या कराएँ कि हम लैंग्वेज का पेपर करा लें और जो आपका दोपहर वाला पेपर होगा उसमें हम जीएस का पेपर करा लें और फिर जो अगले दिन पेपर होगा उसमें हम मॉर्निंग में लैंग्वेज वाला पेपर करा लें और फिर उसके बाद जो आपका दूसरे दिन का सेकेंड शिफ्ट होगा उसमें हम यहाँ पर प्राइमरी का जीएस का पेपर करा लें। या तो इन लोग इस तरीके से कराएंगे या फिर इन लोग ऐसा भी चाहें कि जो आपका पहला दिन है चौबीस तारीख मॉर्निंग में भी जो है वो आपका लैंग्वेज का पेपर कराएं और जो आपका दोपहर वाला पेपर होगा, जो कि अब टाइमिंग तो नहीं बताएं लेकिन एक दिन में दो पेपर होगा, तो दूसरा वाला जो पेपर है उसमें भी हम यहाँ पर लैंग्वेज वाला पेपर करा ले, मतलब पहले हम यहाँ पर लैंग्वेज का पेपर फाइनल कर लेते हैं, फिर उसके बाद हम जीएस का पेपर कंडक्ट कराएंगे। यदि इस तरीके से करते हैं तो भी आपका यहाँ पर दो दिन का समय जो है वो आपका, दो दिन का समय जो है वो आपका लग जाएगा, जो कि कोई दिक्कत भी नहीं है। आपको एक रात सिर्फ ही रुकना पड़ेगा, क्योंकि आपकी Exam Date जो है सीरियल वाइज है, चौबीस को है, पच्चीस को है, छब्बीस को है, सत्ताईस को है। जिसका मान लीजिए प्राइमरी का भी एग्जाम है और उसके अलावा उनका माध्यमिक का भी एग्जाम है, तो उनको यहाँ पर दो से अधिक दिन जो है वो रुकना पड़ेगा, क्योंकि आपके लगातार एग्जाम है, बीच में आपके गैप नहीं है। तो एक दिन में आपका पेपर पॉसिबल नहीं है, आपका पेपर जो है वो दो दिन में होगा और दो दिन का मतलब चार शिफ्ट में जो है वो आपके पेपर कंडक्ट कराए जाएंगे। ये हम बात कर रहे हैं प्राइमरी टीचर को लेकर। और यहाँ पर जो आपके माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के होंगे तो लैंग्वेज का तो सबका एक ही साथ होगा, तो ये आपके दो शिफ्ट में तो फाइनल हो जाएंगे। फिर उसके बाद आपका क्या होगा कि फिर उसके बाद जब आपके यहाँ पर पेपर फाइनल हो जाएगा तो फिर उसके बाद आपका उच्च माध्यमिक का, अरे माध्यमिक का पेपर होगा, फिर उसके बाद जो है आपके उच्च माध्यमिक के पेपर होंगे। तो थोड़ा सा बीपीएससी की तरफ से मतलब थोड़ा सा आपको वेट करना चाहिए कि डिटेल किस तरीके से आता है, लेकिन इतना कंफर्म है कि आपका प्राइमरी का पेपर एक दिन में पॉसिबल नहीं है, आपका पेपर जो है वो दो दिन में जो है यहाँ पर कंडक्ट करा जाएगा। अब यहाँ पर देखिए टिकट को लेकर कि क्या हमें टिकट करा लेना करा लेना चाहिए, हम अदर स्टेट से आ रहे हैं, तब जैसे बिहार के आप होंगे तो थोड़ा सा आप मैनेज कर लेंगे, लेकिन बीपीएससी का थोड़ा सा देखेंगे तो सेंटर जो है बहुत ज़्यादा दूर दूर जो है वो आपका फेंकता है, तो थोड़ा सा बिहार के जो अभ्यर्थी होंगे उनको भी थोड़ा सा दिक्कत होगा। लेकिन सबसे ज़्यादा जो आपका दिक्कत है वो आपका अदर स्टेट के कैंडिडेट को लेकर है। तो मैं यही कहूँगा कि अभी जो है आप टिकट वगैरह बुक मत कराइएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि आपका दस दिन का समय जो है वो दिया गया है कि दस दिन जो है वो पहले आपका एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। और जहाँ तक मेरा अनुमान है कि दस दिन से भी पहले जो है वो आपका एडमिट कार्ड लगभग जो है वो आपको पता चल जाएगा कि हमारा कौन से जिले में जो है वो एग्जामिनेशन सेंटर है, वो आपका दस से बारह दिन पहले जो है आपका यहाँ पर पता जो है वो चल जाएगा। और यहाँ पर जैसे कुछ लोग मतलब इसलिए एग्जामिनेशन सेंटर को लेकर यहाँ पर टिकट बुक करा लिए हैं क्योंकि उनका मानना है कि जो अदर स्टेट के अभ्यर्थी आ रहे हैं उनका एग्जामिनेशन सेंटर जो है वो आपके पटना के अगल बगल ही होगा, जैसे पटना में हो गया या फिर जो है वो आपके छपरा में हो गया, फिर आरा में हो गया, फिर अरवल में हो गया, या फिर जो है वो आपका हाजीपुर में। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। यदि आप ये सोच रहे हैं तो बिल्कुल आप गलत सोच रहे हैं, ऐसा कभी होता नहीं है कि आपका पटना के अगल बगल वाला ही सेंटर जो है अदर स्टेट के अभ्यर्थियों को जो है वो मिलेगा। तो इसलिए थोड़ा सा ये भी जो है आपको ध्यान रखना है। और बाकी हाँ, ऐसा हो सकता है कि जो अदर स्टेट की फीमेल आ रही हैं, यदि मान लीजिए उनका यहाँ पर बॉर्डर वगैरह पे पड़ता है तो इस तरीके से इन लोग सेंटर बांट सकते हैं या फिर बॉर्डर पे न दें, तो आपको यहाँ पर पटना के अगल बगल जिला जो है इन लोग मतलब बीपीएससी वाले क्या करें कि सेंटर जो है वो अदर स्टेट की फीमेल को जो है वो दे सकते हैं। लेकिन बीपीएससी का थोड़ा सा मतलब अलग तरीके से रूल होता है, थोड़ा सा अदर स्टेट की फीमेल को भी बहुत ज़्यादा दूर जो है एग्जामिनेशन सेंटर देते हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पर क्या है कि आपको वेट करना चाहिए क्योंकि दस दिन का समय बचा है, तो आपको इतना हड़बड़ा कर जो है बुक नहीं करना चाहिए। जैसे मान लीजिए यहाँ पर मान लीजिए जैसे आप लखनऊ के ऊपर वाले इलाके से आ रहे हैं या फिर हरियाणा से आ रहे हैं, पंजाब से आ रहे हैं या फिर राजस्थान, दिल्ली या फिर हिमाचल प्रदेश या फिर उत्तराखंड या फिर मध्य प्रदेश में आप भोपाल वगैरह साइड से आ रहे हैं, तो आपको बिहार काफ़ी ज़्यादा दूर जो है वो आपको यहाँ पर पड़ेगा। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि हम यहाँ पर पटना का सेंटर या अरे पटना तक जो है हम यहाँ पर टिकट करा लेते हैं, फिर उसके बाद जो है अगल बगल रहेगा तो हम चले जाएंगे। तो देखिए अगल बगल रहेगा तो आप चले जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप थोड़ा सा भी सोचिए, जैसे आप लोगों ने पटना का यहाँ पर क्या किए, कि आप लोगों ने यहाँ पर पटना का टिकट बुक करा लिया, फिर उसके बाद पता चला कि आपका सेंटर भेज रहा है सुपौल, या फिर जो है वो आपका भेज रहा है अररिया, या फिर भेज रहा है आपका पूर्णिया, या फिर जो है वो आपका भेज रहा है कटिहार, या फिर आपका भेज रहा है मधेपुरा, या फिर जो है वो आपका भेज दे रहा है बांका, या फिर मान लीजिए आपका भेज दे रहा है सेंटर जो है वो आपका सीतामढ़ी। तो इस तरीके से आपका काफ़ी ज़्यादा दूर जो है वो आपका हो जाएगा। अब जैसे यहाँ पर इधर पर आप आएंगे तो इधर से तो आप झारखंड, मतलब इधर से आप आते तो झारखंड भी चले जाते, फिर झारखंड से इधर बगल में चल जाते, फिर आप एमपी से हैं, यदि आप इधर जो है आप पटना बुक करा लिए, फिर आपका पता चला कि इधर सेंटर भेज दिया, तब तो काफ़ी ज़्यादा दूर हो जाएगा। यदि आप एमपी से आ रहे हैं तो आप यहाँ पर सिंगरौली वगैरह आ जाइए, सिंगरौली से आप यहाँ पर मिर्जापुर में आ जाइए, या फिर सोनभद्र में आ जाइए, या फिर आप वाराणसी में आ जाइए। फिर यहाँ पर क्या करते हैं कि आप इधर अगल बगल वाले ज़िले में जो है आप आसानी से जो है वो चले जाएंगे। तो दस दिन का समय, दस दिन का समय बहुत ज़्यादा मतलब एक तरीके से ठीक ठाक होता है, तो आप थोड़ा सा वेट करेंगे तो सही रहेगा। बाकी आपकी इच्छा है, आपको लगता है कि हम यहाँ पर पटना का रिजर्वेशन करा लें फिर उसके बाद चले जाएंगे, तो आप वैसे भी चले जाएंगे, लेकिन थोड़ा सा दिक्कत कब होगा, जब इस तरीके से आपका सेंटर फेंकने लगेगा। तो बीपीएससी में थोड़ा सा मतलब बहुत अन्याय होता है, क्योंकि मुझे जहाँ तक पता है कि सिक्सटी सेवन बीपीएससी का जो पेपर था उसमें हमने भी आवेदन किया था और मेरा जो एड्रेस है ये आप कैमूर भभुआ वाला देख रहे हैं यहाँ पर है, लेकिन मेरा जो सेंटर भेजा था वो आपका पश्चिमी चंपारण भेजा था। तो आप समझ सकते हैं कि मतलब यहाँ से ऐसे ऐसे जाना फिर पश्चिमी चंपारण, ये लोग सेंटर चाहते तो मतलब इधर अगल बगल वाला भी भेज देते, पटना भी भेज देते, तो हमारा तीन सौ से साढ़े तीन सौ किलोमीटर दूर था। लेकिन इन लोग भेजे थे यहाँ पर पश्चिमी चंपारण, आप सोच लीजिए मतलब यहाँ से हम आएंगे ऐसे पश्चिमी चंपारण। तो थोड़ा सा बीपीएससी का सेंटर जो है आपके इस तरीके से मतलब दिक्कत होता है, बाकी आपके ऊपर डिपेंड है। दस दिन का समय ठीक ठाक समय है, आप चाहेंगे तो आप दस दिन का, दस दिन पहले आपको पता चल जाएगा, तो फिर उसके बाद जो है आप टिकट बुक करा लेंगे, तो थोड़ा सा आप भी रिलैक्स में रहेंगे। नहीं तो मान लीजिए आपका सेंटर दूर भेज दिया और आप यहाँ पर पटना का टिकट करा लिए हैं, तो फिर उसके बाद फिर आप टिकट कैंसिल करेंगे, फिर उसके बाद दूसरे जगह का टिकट करेंगे, तो ये थोड़ा सा आपके लिए दिक्कत होगा और कहीं ना कहीं आपका पैसा भी जो है आपका कुछ यहाँ पर जो है वो नुकसान होगा। तो इसलिए आप थोड़ा सा वेट करिए और बाकी पूरा अच्छे तरीके से ध्यान लगाकर आप तैयारी करिए। और ये जो कुछ भी आपके मिथ वगैरह चलें कि आपका Exam Date आगे बढ़ेगा फिर चेंज होगा, इस तरीके से ये रीजन वो रीजन, तो बस थोड़ा सा आपको तसल्ली मिलेगा, बाकी कुछ यहाँ पर ज़्यादा आपको बेनिफिट नहीं होने वाला है। और यहाँ पर बता दें कि मान लीजिए यहाँ पर जो हमने बताया था कि बंदोबस्त हो या फिर बाढ़ की स्थिति हो, यदि उसको लेकर आपके Exam Date आगे बढ़ भी जाते हैं ना, तो मुश्किल से आपका एक सप्ताह या फिर बहुत ज़्यादा मान लीजिए आपके दस दिन से ज़्यादा जो है वो आपका एग्जाम जो है आगे नहीं बढ़ेगा। तो आप दस दिन में कितना जो है आप कितना मतलब ज़्यादा उछाल कर सकते हैं या फिर कितना अधिक नंबर जो है क्रॉस कर सकते हैं। और इस तरीके से जब आपका एग्जाम दस दिन या फिर पाँच दिन आगे पीछे जब होता है तो और ज़्यादा जो है आपके यहाँ पर पढ़ाई जो है काफ़ी ज़्यादा लो जो है वो आपका हो जाता है। तो आप ये सोच रहे हैं कि आपका Exam Date आगे बढ़े और दो महीने बढ़ जाए या फिर तीन महीने बढ़ जाए या फिर पाँच महीने बढ़ जाए, इतना समय मिल जाए कि हम स्टार्टिंग से तैयारी कर लें, तो कभी ऐसा होने वाला नहीं है। कोई मान लीजिए उस तरीके का रियर केस है या फिर उस तरीके का रीजन है, उसके चलते आपका Exam Date आगे भी बढ़ता है, तो एक सप्ताह या फिर दस दिन, इससे ज़्यादा जो है आपकी Exam Date आगे नहीं बढ़ेंगे। तो इसलिए जो कुछ भी अभी आपका बीस दिन का समय बचा हुआ है, इसमें जो है आप दिन रात एक जो है अपनी करिए तैयारी करिए, क्योंकि ऑलरेडी आप तैयारी नहीं करेंगे तो क्या आपको लगता है कि आपका जो प्राइमरी का अस्सी हज़ार सीट है वो आपका रिक्त रह जाएगा? तो ऐसा नहीं है, क्योंकि आप तैयारी नहीं करें तो उस सीट के लिए कोई दिन रात जो है अगला व्यक्ति जो है मेहनत कर रहा है। तो पूरा फोकस तैयारी पर करिए।
बाकी जो कोई भी अपडेट होगा, इन्फॉर्मेशन होगा, हम शेयर कर देते हैं। और टेलीग्राम से भी आप जुड़ जाएगा, कमेंट बॉक्स में जो है आपको टेलीग्राम का लिंक देखने को मिलेगा। जो कोई भी पीडीएफ और नोट्स वगैरह होते हैं हम टेलीग्राम पर शेयर करेंगे। और पूरा कोशिश रहेगा कि आज से जो है हम यहाँ पर स्टार्ट कर देंगे जो आपके लिए महत्वपूर्ण हो, ताकि आप कम समय में जो आपके ऑथेंटिक हो, जो आपका सिलेबस है उसके रिगार्डिंग जो है आप यहाँ पर पढ़ाई जो है कर सकें पीडीएफ के फॉर्मेट में, क्योंकि नॉर्मल सी बात है वीडियो या फिर इस तरीके का कोई मतलब मेरा रीजन नहीं है कि इस तरीके से हम लाएँ। बाकी आप भी टीचिंग एग्जाम की आप तैयारी करते हैं तो इस प्लेटफॉर्म राइट एजुकेशन सोनभद्र को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, या फिर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की आप तैयारी करते हैं तब। बाकी आप सब्सक्राइब भी चैनल को कर लीजिएगा। बहुत सारे अभ्यर्थी यहाँ पर वीडियो देखते हैं लेकिन उन लोग यहाँ पर सब्सक्राइब नहीं करते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल आप गलती मत करिएगा, आप कर लीजिएगा। बस यही है कि हमारा और आपकी कनेक्टिविटी जो है बनी रहे, बस यही है। इसके अलावा जो है वो यहाँ पर कुछ उस तरीके का रीजन जो है आपका नहीं है। तो आई होप इस मैटर को आप समझे होंगे। एडमिट कार्ड को लेकर 10 दिन पहले आपका एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। पेपर आपका एक दिन में होगा प्राइमरी का, तो नहीं, आपके पेपर जो है वो दो दिन में होगा, जो कि चार शिफ्ट में कंडक्ट कराया जाएगा। क्या अदर स्टेट वालों को टिकट यहाँ पर रेलवे टिकट करा लेना चाहिए? तो जहाँ तक मेरा मानना है कि आप मत कराइएगा, क्योंकि दस दिन से भी ज़्यादा समय है जो कि आपको भले पता चल जाएगा कि आपका एग्जामिनेशन सेंटर किस जिले में है, तब जब पता चल जाएगा तब जो है आप यहाँ पर टिकट बुक अपना जो है वो कराइएगा। तो यही अपडेट, बाकी जो कोई भी अपडेट होगा, इन्फॉर्मेशन होगा, हम शेयर कर देंगे। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless you all, thank you.